आप glasses ना सिर्फ हमें smart and handsome दिखाते हैं उसके साथ-साथ इंडियन्स की नजर से वो हमें और भी ज़्यादा intelligent भी दिखाते हैं So hello guys, how are you? I hope आप सब बढ़िया ही होगी, welcome back to another video So आज की वीडियो में आपको बताने वालो how to choose best glasses for your face And न सिर्फ इतना ही, इससे जादा important एक चीज है, इसे खरीदना कहां से है So वो भी आज की वीडियो में आपको बता हूँगा And साथ-साथ एक और बहुत जादा important चीज आपको वीडियो के बीच में पता चलिए So वीडियो को पूरा इंट तक देखेगा, स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो So इसमें हम सारे face shapes के बारे में बात नहीं करेंगे इसमें हम सिर्फ दो face shapes को रखेंगे क्योंकि almost सारे इन से similar ही होते एक होती हमारी structural and दूसरी होती हमारी round face shape यानि कि structure यानि कि थोड़ी सी edgy like square हो गया हमारा diamond हो गया and round में आगे हमारा round So glasses लेने का basic simple सा rule ये है कि आपको हमेसा अपने face shape के opposite थोड़ा सा जाकर glasses लेने तभी हो हम पर अच्छे लगते है अब like अगर आपका face shape round है तो आपको लेने थोड़े से edgy glasses, थोड़े से structure के edges थोड़े से sharp हो या थोड़े से curved लेने अगर आप round पर round पहनोगे तो वो अच्छे नहीं लगेंगे अगर आपका face structure है बहुत ज़्यादा edgy है आपका तो आपको थोड़े से round की तरफ जाना है खुबसूरत face कुछ ऐसे भी होते जिन पर की लाइक अगर आपका face round है तो उन पर round भी बहुत ज़्यादा अच्छे लगते glasses ये मान लीजिए कि सौ में से दो बार ऐसा होता है तो क्या पता आप भी उन में से एक हो तो इसलिए मैंने सोचा क्यों ना बता दिया जाए फाइनल पॉइंट पर कि ये खरीदने कहां से क्योंकि खरीदना बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है अगर हम इसकी shopping online करते हैं तो वह बहुत ज़्यादा एक बुरी डील हमारे लिए हो सकती है क्यों बुरी डील हो सकती है क्योंकि online हमें सिर्फ देखने का मौका मिलता है क्योंकि आपको वहां पर different types of varieties मिलेंगे आपकी आखों के सामने आप उन सभी कुछ चेक कर सकते हो एंड उसके बाद आप उसे बाए कर सकते हो अपने आप पर ट्राय करने के बाद जो अच्छा लगा हो आपने पर्चेस कि एंड इन सभी basic rules की मदद से ही मैं आपने पहले से glasses लेता आया हूं और यह भी मैंने इन ही की मदद से लिया है यह भी मैंने offline ही पर्चेस किया यह देखिए आप थोड़ा सा curved है नीचे से भी थोड़ा सा curved है पूरा round नहीं है क्योंकि पूरा round मेरे face पर अच्छा नहीं लगेगा और पूरा ऐसे square type में वह भी अच्छा नहीं लगेगा सो इसलिए मैंने भी यह पर्चेस किया था आप भी ऐसे पर्चेस कर सकते हो अब इससे ज्यादा वीडियो को लंबा नहीं खीचा जाएगा क्योंकि छोटी सी बात है छोटा सा पॉइंट है छोटा सा टॉपिक है सो बस गाई इतना है आज की वीडियो में आपने अगर यह दो वीडियो नहीं देखे तो आप यह वीडियो देख सकते हो मैं मलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टाड़ा